JK news today में सभी दर्शकों का स्वागत है। Jammu के लिए एक और खुशखबरी की बात है। एस्कॉम्स के डायरेक्टर प्रिंसिपल Pavan Malhotra जिन्हें स्कॉटलैंड की यूनिवर्सिटी से FRCP के अवार्ड से नवाजा गया है। ये अवार्ड क्या है, आइए जानते हैं इन्हीं से। सर, jk news today में आपका स्वागत है। सबसे पहले तो आपसे जानना चाहेंगे कि स्कॉटलैंड की यूनिवर्सिटी से आपको FRCP के अवार्ड से नवाजा गया है, ये अवार्ड है क्या?
Thank you very much Neetu ji. Actually इसमें ऐसा होता है कि जो FRCP है, that is fellowship of Royal College of Physicians and Surgeons. Royal College जो थे, जो स्टार्ट हुई थी जब मेडिसिन की पढ़ाई, it started way back somewhere in sixteen century. जो फर्स्ट रॉयल कॉलेज एस्टैब्लिश हुआ था वो हुआ था ग्लासगो में, स्कॉटलैंड में। That was established in nineteen, sorry, fifteen hundred and ninety nine. Then subsequently एक और रॉयल कॉलेज बना, वो बना एडिनबरा में, that was in 1638। सो ये कॉलेजेस जो थे ये डिग्रीज इम्पार्ट करते थे मेडिकल की graduation as well as post graduation and super speciality degrees. So अब उसमें क्या था कि मैं जब uh, 2014 में मुझे ग्लासगो की मेंबरशिप मिली थी, that was MRCP। Then in 2019, I was elected as a, a fellow of the Glasgow Royal College, uh, जो, जो कि सबसे पहला रॉयल कॉलेज था यूके का, और and most, most likely in the world also सबसे पहला कॉलेज वही था जो मॉडर्न मेडिसिन पढ़ाता था। Then and, uh, this in 22 Royal College of Physicians of Edinburgh ने मुझे FRCP से नवाजा है, और ये अभी पीछे एक, एक हफ़्ता पहले ये कम्युनिकेशन आई है जिसमें now I am, I am having two fellowships, one of Royal College of Physicians and Surgeons of Glasgow and one is of Royal College of Physicians of Edinburgh. So ये it is a fellowship program which was given to me, which was conferred to me by the Royal Colleges in recognition to my research work and my contribution to the society in, in terms of, uh, this health and medical education.
Sir, इस अवार्ड की इम्पोर्टेंस क्या है?
Yeah, this is basically recognition कि मेरा जो काम है वो वर्ल्ड ओवर रिकग्नाइज किया गया है। जो रॉयल कॉलेज ऑफ एडिनबरा है, इनका प्रोसीजर एक बड़ा एक लंबा प्रोसीजर होता है that they take applications world over.
वो जैसे हम, हमने, मैंने साउथ ईस्ट एशिया से अप्लाई किया था। साउथ ईस्ट एशिया ऑफिस जो है वो मेरा क्रेडेंशियल्स देख के मेरा केस फॉरवर्ड करे या ना करे वो उनकी डिसीजन होता है, and nobody can question that. हमको ये बोला जाता है कि you apply but you can not question, if, if I am rejected then I am not bound to question them why I my case was rejected. Then it goes to the high powered credential committee, जिसमें, अ, जो उनके मेंबर्स होते हैं who are, uh, big time researchers, तो वो, अ, उसमें से वो कुछ, अ, मतलब ऑन एन एवरेज आप, अ, कर लीजिए एक सेशन में there are about 1500 people applying for this and the vacancies are somewhere between 20 and 25। So वो, अ, वो दोनों, वो जब हाई पावर्ड कमेटी इसको, क्रेडेंशियल्स को क्लियर करती है, वो काफ़ी सारी छांटी वो भी कर देती है कि काफ़ी सारे लोगों को वो रिजेक्ट भी कर देती है, और वो ऑलमोस्ट आप कह लो कि 30% लोग रह जाते हैं जिन्होंने अप्लाई किया होता है। Then, then it goes to a board which is constituted by the president of Royal College. President of Royal College, फिर वो बोर्ड कुछ, अ, आगे अपने उनके पॉइंट्स होते हैं वो देख के वो इन केसेस को स्टडी करते हैं। Then board sends it to general council. General council फिर डिसाइड करती है कि इंटरव्यू करना है, इंटरेक्शन करना है, या उसके बिना ही आपके इनके बिना इंटरेक्ट किए के किए बिना ही आपने ये कन्फर करना है। सो जनरल काउंसिल से जब ये केसेस क्लियर हो जाते हैं, then they are sent to select group of fellows world over, जिनको एक महीने का टाइम दिया जाता है कि ये ये लोग सिलेक्ट हुए हैं, there are about 20 people who have been selected, you report if there is something adverse against them. एक प्लेगरिज्म एक बहुत बड़ी एक टॉपिक है जिसमें रिसर्च को कॉपी पेस्ट, जिसको मैं, मैं I would put it as a copy paste research, वो देखते हैं कि कहीं पे इसने इनकी जो पब्लिकेशंस हैं वो ओरिजिनल हैं, काम जो किया है वो जेन्युइन किया हुआ है, नहीं किया हुआ। Then it is sent to those that group world over. वो किसी को नहीं पता होता किसके पास गया हुआ है, वो सिर्फ, एंड सपोज कल को अब, अब जैसे मैं फेलो बनाऊं, कल को मेरे पास कोई आएगा, I am under oath not to reveal it to anybody that I have been asked to write for somebody. But उसमें भी बहुत फुल प्रूफ काम है कि सपोज उसमें किसी ने मेरे खिलाफ लिखना है, वो ऐसे नहीं लिख सकता कि भाई yes Pavan Malhotra has not done this work, this is, he, he doesn't deserve it. He has to prove it by documentary evidence and substantiate his claim why he is writing against me. And that the president, the secretary of the Royal College, th- that goes ba- back to them, and then they decide whether it has to be uh, given और it has not to be given. So ये बड़ा एक लंबा प्रोसेस होता है and this is only recognition of the work. जैसे हम लोगों ने कोविड में कुछ काम किया, कुछ तो हम पहले से ही करते, मैं तो रिसर्च थोड़ा अपने पोस्ट ग्रेजुएशन टाइम से ही करता आ रहा था, मैं प्रेजेंटेशंस करता था, पेपर्स मेरे थे, तो उस वजह से ये उस सबको क्लब करके आप कह सकते हैं कि this is, this has been recognised by the Royal College of Physicians of Edinburgh.
क्या अहमियत रखता है आपके लिए ये अवार्ड?
देखिए, अहमियत ये है कि this is the highest degree what a medical professional can get. इसके ऊपर कोई डिग्री नहीं होती है, इसके ऊपर कोई फेलोशिप नहीं है। अगर FRCP कन्फर हुई है, FRCP मिली है, तो इसके ऊपर कोई नहीं है। This is an honour, this is not an honour for me, this is, I would, uh, dedicate this honour to people of Jammu and Kashmir. कहीं ना कहीं हमने जो रिसर्च करी होगी, हमारे रिसर्च सब्जेक्ट्स तो Jammu Kashmir के ही लोग रहे होंगे, क्योंकि बाहर तो मैंने किश्तवाड़ में काम किया, मैंने मेडिकल कॉलेज में काम किया, मैंने आचार्य श्री चंद्र में काफ़ी काम किया रिसर्च पे, तो ये सब्जेक्ट्स तो हमारे यहीं के रहे हैं। So I dedicate this to people of Jammu and Kashmir. I, I am thankful to my family, I being son of a scientist and educationist, so research करना जो है, पेपर्स लिखना थोड़ा सा शायद ब्लड में भी होगा मेरे, तभी मेरे को ये आदत पड़ी लिखने की। और, अ, मैं अपने दोस्तों का, मैं, मैं जो मेरे फ्रेंड्स हैं जिन्होंने मेरे साथ काम किया, मेरा रिसर्च ग्रुप है, इन्होंने मेरे साथ काम किया, मैं सबका, अ, बहुत शुक्रगुजार हूँ, मैं आभारी हूँ उनका। And above all I am thankful to the management who has always been very supportive to me.
Sir, JK news today से बात करने के लिए धन्यवाद।
Thank you.